क्या होता कांग्रेस का वेरवद ना हारने के लिए हारने के लिए उसको देते हम कांग्रेस को जबाना जब्स कराने के लिए चलन जादे बग्चों नर है उसको कुछ पता नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है आरजेटी चीफ लालू प्रसाद यादो साड़े तीन साल बाद पतना पहुचे हैं लेकिन दो हंगामा ले करके पहुचे हैं एक मा भारत मची है उनके घर में क्योंकि बड़े बेटे तेजपरताब प्यादव कांग्रेस से आरजेटी का गटबंधन है लेकिन जो उपचुनाव हो रहा है दो विधानसवा सीटों पे कुसेश्वर अस्थान और तारापूर वहां पे आरजेटी ने अपने दोनों कंडिडेट उतार दिये जबकि कांग्रेस को एक सीट नहीं दी कांग्रेस का तर्ख था कि पिछले चुनाव में वो दुसरे नंबर पर आई थी लिहाजा उसे एक सीट मिलने चाहिए इसी को लेकर के लालू प्रसाद यादव के दिल्ली से पटना पहुचने से पहले दिल्ली में जब पत्रकारों ने पूछा क्या होता कांग्रेस का वेरवन न और पांग्रेस को जब आने के लिए वहार के भक्ष चर्ण दास उन्होंने यह कहा था कि आरजएडी का बीज़ेपी से पैक्ट हो गया राजनीत में इसे आरोप लगाये जाते हैं चुकि आरजएडी ने कांग्रेस को सीट नहीं दी तर क लालू यादो से जब पृतिकरिया पूछी गई तो उन्होंने उनको भक्षूनहर कह दिया अब भक्षूनहर क्या मतलब है आपको पता ही है कि जब राजनीत में अब सब्दों का इस्तिमाल होता है तो उस सब्द के मायने ढूने जाते हैं अब इसको लेकर के कांग्रेस की बरिशनेता पूर्वी स्पीकर मिर्या कुमार आई सामने और उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद यादो को ऐसी भासा का इस्तमाल सोभा नहीं देता है भक्षूनहर कह करके उन्होंने एस्सी एस्टी जो एक्ठ है उसके तहत अपराद किया है उनके खिलाफ मामला बनता है अ वो हमारे बड़े भाई की तरह है उनका बहुत सम्मान है बहुत बरिश्ट नेता है मैं तो छोटा आदमी हूँ लेकिन मीरा कुमार नहीं मानी मीरा कुमार ने उनको घेर लिया फिर आरजेटी के प्रवक्ता है मिर्तुनजय नरान तिवारी वो सामने है और उन्होंने कहा क भक्त चर्णदास जो है बीजेपी आरेसेस के भक्ति में लीन है यानि कि उसको अब उन्होंने राजनितिक बनाने की कोशिस की क्योंकि कौन बीजेपी और संग से मिला हुआ कौन नहीं मिला हुए राजनित में ये एलिगेशन बहुत समानने सी बात है लेकि भक्छोन हर कह समानने सी बात नहीं है ठीक है कि बिहार और पूर्वी उतर प्रदेश में ये वर्ड चलता है लेकिन मिर्या कुमार यदि कह रही है तो कुछ सो समझ के ही कह रही है तो ये अब वहां कि राजनित का हालत 30 अक्टूबर को चुनाव है और दोनों जो विधान सभा सीटे हैं वहां पे कांगरेस का भी उमिद्वार है आरजेडी भी का भी उमिद्वार है लालो प्रसाद यादों कर रहे हैं कि क्या जमानत जब्त कराने के लिए हम उनको दे देते इसका मतलब कि आरजेडी को लग रहा है कि वो दोनों सीटे निकाल लेगी अब तो 30 अक्टूबर के बात जब 2 नौमबर को मत गड़ना होगी तब पता चलेगा लेकिन इससे पहले कांगरेस और आरजेडी में जो एक तरह से तनाव हुआ है और इसी बीच कनहिया कुमार भी CPI से कांगरेस में आ गये हैं तो सभाविक रूप से उधर से कनहिया कुमार के आने से आरजेडी अ एक नेता मिल रहा है कनहिया कुमार दो तिन उभरते हुए वहां के युगा नेता है कौन-कौन तेजस्वी यादव कनहिया कुमार और इधर चिराग पासवार तो सभाविक से बात है कहीं ने कहीं अंदर प्रतिश द्वन्दिता रहती है चिराग के तो यह लोग साठने के सायोग नहीं किया तो इसी में क्यों सायोग करेंगे तो कनहिया कुमार वाला भी एंगल है लेकिन फिलहाल भक्चुनर को ले करके वहां पे हंगावा मचा हुआ है तो आप रहे ने बेखबर देखते रहिए इंट खबर थैंक्यू